हेलो स्टूडेंट, आज हम बीजीय व्यंजकों का गुणा एवं भाग के अंतर्गत प्रश्नावली चार दशमलव तीन का चौथा प्रश्न हल करेंगे। मैं हूं parmanand patel, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल PN PATEL Classes पर। तो आइए देखते हैं प्रश्न। भाग देकर जांच कीजिए कि क्या भाज्य बराबर भाजक गुणित भागफल धन शेषफल। इसमें जो है पहला और दूसरा प्रश्न हम इसमें हल कर चुके हैं। यहाँ पर इसको हम भाग देंगे तीन एक्स धन एक से और इसकी जो है पुष्टि करेंगे कि भाज्य बराबर भाजक गुणित भागफल धन शेषफल है या नहीं। तो भाग देने के लिए आपको प्रक्रिया पता है। सबसे पहला स्टेप हम क्या करेंगे, यहाँ पर नौ एक्स का घात तीन को हम भाग देंगे किससे, तीन एक्स से। कितना हो जाएगा, तीन से नौ को भाग दोगे तीन तिया नौ, एक्स का घात तीन, एक्स का घात एक, तो यहाँ हो जाएगा एक्स का घात दो। अब इसे हम भागफल की जगह लिख देते हैं तीन एक्स वर्ग, और ये तीन एक्स वर्ग का गुणा हम किससे करेंगे, तीन एक्स धन एक से। अब मैं गुणा को डायरेक्ट करके यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, तीन तिया हो जाएगा नौ और एक्स का घात दो और एक्स का घात एक, ये हो जाएगा एक्स का घात तीन धन तीन एक्स वर्ग का एक से गुणा करोगे तो वही मिलेगा हमको तीन एक्स वर्ग। अब इसको घटा देते हैं, ये माइनस हो जाएगा, ये माइनस हो जाएगा, ये दोनों कैंसिल हो जाते हैं। अब इन दोनों का चिन्ह अलग-अलग है इसलिए हमको घटाना पड़ेगा। तो पंद्रह एक्स वर्ग में तीन एक्स वर्ग को घटाएंगे तो हमको मिलेगा बारह एक्स वर्ग। बड़े का चिन्ह धन है तो ये भी कैसा रहेगा, धन। अब बच गया ऋण पांच एक्स धन तीन, तो इसको हम नीचे ले आते हैं, ऋण पांच एक्स धन तीन। एक स्टेप जो है इसका कंप्लीट हुआ। अगर हम इसका दूसरा स्टेप देखें तो यहां पर है बारह एक्स वर्ग को हम किससे भाग देने वाले हैं, तीन एक्स से। तीन से बारह को भाग दो, तीन चौक बारह, एक्स का घात दो और एक्स का घात एक है तो यहाँ एक्स का घात एक आ जाएगा। यहाँ लिख देते हैं धन चार एक्स, और इस चार एक्स का गुणा, इस चार एक्स का गुणा हमको कहाँ पर करना है, तीन एक्स धन एक से करना है, और इसका गुणा करके हम यहाँ पर लिखेंगे तो चार तिया हो जाएगा बारह, एक्स का घात एक, एक्स का घात एक, तो ये हो जाएगा एक्स का घात दो। धन और धन का फिर से धन रहेगा, चार एक्स का गुणा एक से करेंगे तो ये मिलेगा चार एक्स। अब यहाँ पर जो है ये माइनस हो जाएगा, ये भी माइनस हो जाएगा, ये दोनों कैंसिल हो गया। अब इन दोनों का चिन्ह समान है तो जुड़ेगा, तो पांच एक्स और चार एक्स का हो जाएगा कितना, नौ एक्स, बड़े का चिन्ह ऋण है तो ये भी क्या हो जाएगा, ऋण, और धन तीन को हम नीचे ले आते हैं। तीसरा स्टेप देखते हैं, यहाँ पर है ऋण नौ एक्स और यहाँ पर तीन एक्स।
एक्स और एक्स तो कट जाएगा, यहाँ पर आएगा ऋण, तीन से नौ को भाग देंगे तीन तिया नौ, तो यहाँ पर आ जाएगा ऋण तीन, और इस ऋण तीन का गुणा हम किससे करेंगे, तीन एक्स धन एक से कर देंगे। तो ये माइनस और प्लस का आएगा माइनस तीन तिया नौ एक्स, माइनस और प्लस का आएगा माइनस तीन एकम तीन। अब यहाँ पर चिन्ह बदलेंगे, ये प्लस हो जाएगा, ये भी प्लस हो जाएगा। अब क्या होगा, ये दोनों तो कैंसिल हो जाएंगे। अब ये धन तीन और धन तीन दोनों जोड़ के कितना हो जाएगा, छह। तो इस प्रकार से यहाँ पर हमको भागफल कितना मिला, भागफल मिल रहा है तीन एक्स वर्ग धन चार एक्स ऋण तीन, और शेषफल कितना मिल रहा है, शेषफल मिला है हमको यहाँ पर धन छह। तो ये तो हो गया, हम भाग दे दिए और यहाँ पर जो है भागफल और शेषफल प्राप्त कर लिए। अब हमको चेक करना है कि भाज्य बराबर भाजक गुणित भागफल धन शेषफल। तो यहाँ पे भाजक कितना है, भाजक है हमारा तीन एक्स धन एक गुणित भागफल कितना मिला है, यहाँ पर लिखा हूं मैं तीन एक्स वर्ग धन चार एक्स ऋण तीन और धन शेषफल, तो ये शेषफल कितना है छह। अब यहाँ पर आगे लिखते हैं, तो ये भाज्य बराबर, अब ये तीन एक्स का गुणा ये पूरे के साथ होना है, तो हम लिख देंगे तीन एक्स, कोष्टक में आ जाएगा तीन एक्स वर्ग धन चार एक्स ऋण तीन, और वैसे ही धन एक का गुणा भी इतने के साथ करेंगे, तो धन एक तीन एक्स वर्ग धन चार एक्स ऋण तीन और अंतिम में क्या है धन छह। अब यहां पर जो है इसका इसके साथ गुणा करो, तीन तिया नौ, एक्स का घात एक, एक्स का घात दो, तो ये हो जाएगा एक्स का घात तीन, धन और धन का फिर हो जाएगा धन तीन चौक बारह, एक्स का घात एक, एक्स का घात एक, तो ये हो जाएगा एक्स का घात दो, धन और ऋण का ऋण तीन तिया नौ और साथ में है एक्स। ठीक है, एक का अगर हम इसके साथ गुणा करेंगे तो कोई अंतर नहीं आना है, सीधा सीधा हम लिख देते हैं धन तीन एक्स वर्ग धन चार एक्स ऋण तीन और अंतिम में है धन छह। अब यहाँ जाएगा नौ एक्स का घात तीन।
अब ये तो अकेला है तो इतना ही लिखेंगे, घात दो वाले दो दिख रहे हैं हमको, इसको और इसको हम जोड़ सकते हैं, बारह एक्स वर्ग धन तीन एक्स वर्ग, दोनों मिला के हो जाएंगे पंद्रह एक्स वर्ग। ऋण नौ एक्स और धन चार एक्स, ये दोनों समान पद हैं, तो एक ऋण है एक धन है तो घटाएंगे तो ये आ जाएगा पाँच एक्स, बड़े का चिन्ह ऋण है तो यहाँ पे ऋण, और ऋण तीन धन छः, चिन्ह अलग अलग है घटा दो, छः में तीन घटाओगे आएगा तीन, और बड़े का चिन्ह धन है तो धन रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए नौ एक्स का घात तीन धन पंद्रह एक्स वर्ग ऋण पांच एक्स धन तीन, ये जो है हमारे भाज्य के बराबर आ रहा है। तो हम क्या लिखेंगे, पूछा गया है कि क्या भाज्य बराबर भाजक गुणित भागफल धन शेषफल, तो यहां पर लिखेंगे हाँ, भाज्य बराबर भाजक गुणित भागफल धन शेषफल है। और इस प्रकार से ये तीसरा जो है कंप्लीट होता है। अब इसी का चौथा देखते हैं, दो एक्स का घात तीन धन तीन एक्स वर्ग धन सात एक्स धन पंद्रह को एक्स वर्ग धन चार से भाग देना है। तो यहाँ पर मैं लिख लिया हूँ, जैसे कि हमारा रफ वर्क होता है, इसमें सबसे पहला स्टेप क्या होगा, दो एक्स का घात तीन को हम किससे भाग देंगे, एक्स के घात दो से, तो ये आ जाएगा दो, और x का घात तीन और यहाँ x का घात दो है तो यहाँ आएगा x का घात एक, तो यह हमारे भागफल वाले जगह में लिखा जाएगा। और ये दो एक्स का गुणा हम किससे कर देंगे, एक्स वर्ग धन चार के साथ करेंगे। इसका गुणा करके मैं डायरेक्ट यहाँ पे लिख रहा हूँ, दो एक्स का गुणा एक्स वर्ग से करेंगे तो ये हो जाएगा दो, और x का घात एक, x का घात दो, तो यहाँ हो जाएगा x का घात तीन, धन और धन का फिर से हो जाएगा धन, दो एक्स का चार से गुणा करो, दो चौक आठ, एक्स एक्स का हो जाएगा सॉरी दो चौक आठ और केवल x, ठीक है। तो यहां पर जो है थोड़ा सा दिक्कत ये है कि हमारा जो है घात तीन और उसके बाद जो है डायरेक्ट आ रहा है आठ एक्स। अब ये तीन एक्स वर्ग में हम आठ एक्स को तो हम नहीं घटा पाएंगे, तो इसलिए यहां पर हम क्या करेंगे, धन आठ एक्स को हम यहां पे लिखेंगे, ठीक है। अब ये वाला जगह कैसा रहेगा, खाली रहेगा, क्योंकि इसकी जरूरत है ही नहीं, क्यों लिखेंगे जब है ही नहीं तो। या फिर अगर आपको लगता है कि ये खाली रह जा रहा है तो एक काम कर सकते हैं, आप plus zero into x square ऐसा कर सकते हैं, क्योंकि जीरो का गुणा कर रहे हैं तो फिर कोई मतलब ही नहीं हो, तो जीरो ही आता है। अब यहाँ पर माइनस हो जाएगा, ये भी माइनस हो जाएगा, और इसका तो प्लस माइनस कोई फर्क नहीं पड़ता। अब ये दोनों जो है आपस में कट गया, तो अब ये तीन और यहाँ पर शून्य, तो ये आएगा तीन एक्स वर्ग। ये दोनों का चिन्ह अलग है, घटाएंगे, आठ एक्स में सात एक्स घटाओगे एक एक्स, जिसको हम केवल एक्स लिखते हैं, बड़े का चिन्ह ऋण है तो ऋण और धन पंद्रह।
सेकेंड स्टेप देखते हैं, तीन एक्स वर्ग को हम किससे भाग देने वाले हैं, एक्स वर्ग से। तो ये दोनों कटेंगे तो क्या बचेगा, तीन। तो यहाँ पर लिख देते हैं धन तीन, और ये तीन का गुणा किससे कर देंगे, फिर एक्स वर्ग धन चार के साथ करेंगे तो ये आ जाएगा तीन एक्स वर्ग और धन तीन का गुणा चार से करेंगे तो तीन चौक बारह। यहाँ पर फिर x वाला जो है खाली रह गया, चाहो तो फिर जीरो इंटू एक्स आप लिख सकते हो, माइनस माइनस माइनस, ये दोनों तो कट जाएंगे और ये हो जाएगा ऋण x, दोनों का चिन्ह अलग अलग है हटा दो तो ये आ जाएगा तीन, बड़े का चिन्ह धन है तो ये आ जाएगा धन। अब यहाँ पर देखिए, अभी तक इसमें शेषफल हमको केवल अचर राशि मिल रहा था, पहली बार है कि ये हमको चर राशि के रूप में भी मिल रहा है, लेकिन आगे हम भाग देंगे या नहीं इसके लिए आपको सोचना पड़ेगा। यहाँ पर है x का घात दो और यहाँ पर है x का घात एक। जब यहाँ पर जो शेषफल बचता है उसका घात जो है ये भाजक के घात से छोटा होने के बाद और भाग नहीं देते, वो शेषफल कहलाता है। अगर इसका घात जो है दो रहता या दो से अधिक रहता तब तक हम भाग देते रहते, यानी कि यहाँ पर अब भाग देने का प्रक्रिया जो है खत्म। तो यहाँ पे भागफल हमको कितना मिला, भागफल मिल रहा है दो एक्स धन तीन और शेषफल हमको मिल रहा है माइनस एक्स प्लस थ्री। अब हम चेक करते हैं कि क्या भाज्य बराबर जो है भाजक गुणित भागफल धन शेषफल है या नहीं। तो मान को रख देते हैं यहाँ पे, भाजक कितना है x वर्ग धन चार, भागफल कितना है दो एक्स धन तीन धन शेषफल कितना है ऋण एक्स तीन। तो यहां पर हम कोष्टक में लिख देंगे ऋण एक्स धन तीन। अब यहां पर गुणा करना पड़ेगा, तो यहां पे x वर्ग का गुणा दो एक्स धन तीन से करेंगे, वैसे ही धन चार का गुणा इसको भी हम दो एक्स धन तीन से करेंगे और ये कोष्टक खोलेंगे तो धन और ऋण का हो जाएगा ऋण एक्स और ये धन और धन का हो जाएगा धन तीन। ठीक है, आगे मैं यहाँ पर ले जाता हूं भाज्य बराबर, अब यहाँ पर गुणा करते हैं, x वर्ग का दो एक्स से करेंगे तो दो एक्स का घात तीन हो जाएगा, दो एक्स का घात तीन। फिर x वर्ग का धन तीन से करेंगे तो हो जाएगा धन तीन एक्स का वर्ग। फिर चार का दो एक्स से करेंगे तो चार दूनी आठ एक्स और चार का तीन से करोगे चार तिया बारह।
और इधर है ऋण x धन तीन, ऋण x धन तीन। अब यहाँ पे दो एक्स का घात तीन धन तीन एक्स का वर्ग और आठ एक्स और ऋण x दोनों समान पद हैं, दोनों का चिन्ह अलग है तो घटाएंगे। आठ एक्स में एक एक्स घटा दो आएगा सात एक्स, बड़े का चिन्ह धन है तो यहाँ हो जाएगा धन। अब धन बारह धन तीन दोनों का चिन्ह समान है, जोड़ेंगे बारह और तीन हो जाएगा पंद्रह, बड़े का चिन्ह धन है तो यहाँ पर भी क्या हो जाएगा धन। अब देख लीजिए ये भाज्य है दो एक्स का घात तीन धन तीन एक्स वर्ग धन सात एक्स धन पंद्रह, तो ये बिल्कुल सही आ रहा है। तो यहाँ पर लिखेंगे हाँ भाज्य बराबर भाजक गुणित भागफल धन शेषफल है, और इस प्रकार से ये चौथा भी कंप्लीट होता है। तो आज इस प्रकार से हमने देखा कि भाग दे करके भागफल और शेषफल ज्ञात किए, साथ में सत्यापन भी किए कि भाज्य बराबर भाजक गुणित भागफल धन शेषफल होता है। तो इसके साथ ही प्रश्नावली चार दशमलव तीन और ये चैप्टर बीजीय व्यंजकों का गुणा एवं भाग कंप्लीट होता है। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।